नमस्कार दोस्तों, target with P S Parihar channel में आपका स्वागत है। इस चैनल के माध्यम से आप लोगों को विद्यार्थी जीवन से संबंधित सभी सूचनाएं प्रदान की जाती हैं। उसी क्रम में आज के इस वीडियो में हम लोग बात करेंगे उत्तर प्रदेश में अध्यापकों, कर्मचारियों, बाबुओं, चपरासियों की निकली एक बम्पर भर्ती की। उसके बाद में हम लोग बात करेंगे उत्तर प्रदेश लोक सेवा आयोग से आने वाले एक नई नोटिफिकेशन की। लास्ट में हम लोग बात करने वाले हैं प्राथमिक शिक्षक भर्ती के लिए होने वाले ट्विटर अभियान की। तो वीडियो को जल्दी से लाइक कर दें, शेयर कर दें और जिन छात्रों ने चैनल को अभी भी सब्सक्राइब ना किया हो तो जल्दी से सब्सक्राइब कर लें ताकि आप लोगों को भी इसी तरीके की ऑथेंटिक अपडेट सबसे पहले मिलती रहे। चलिए शुरू करते हैं। सबसे पहले बात कर लेते हैं आज के समाचार पत्रों में आई एक बम्पर भर्ती की और नोटिफिकेशन की। इसमें देखिए लिखा है कि उत्तर प्रदेश राज्य स्कूल कॉलेजेस हेतु चौबीस हजार एक सौ अठहत्तर पदों हेतु विज्ञप्ति। और यहाँ पर लिखा है उत्तर प्रदेश राज्य सरकार द्वारा संचालित Uttar Pradesh school staff selection board, Uttar Pradesh school कर्मचारी चयन आयोग के अंतर्गत उत्तर प्रदेश स्कूल कॉलेजेस हेतु स्कूल कॉलेज टीचर जितने भी हैं कम इस तरीके से यहाँ पर लिखा हुआ है कि चपरासियों की, बाबुओं की, स्कूलों की, कॉलेज की, टीचर्स की, स्टाफ की, मैनेजमेंट तक की भर्ती कर दे रहे हैं इस विज्ञापन में। अगर किसी को मैनेजर बनना है तो उसके लिए भी है। यहाँ पर चौबीस हजार एक सौ अठहत्तर पद हैं कुल। यहाँ पर लिखा है कि स्कूल कॉलेज टीचर्स के एज, यहाँ पर देखिए एज स्कूल में यहाँ पर इक्कीस से पैंतीस वर्ष कर दी गई है, जबकि उत्तर प्रदेश में सामान्य जो एज होती है वो सभी भर्तियों की चालीस वर्ष की होती है और टी टी में तो कोई आयु होती ही नहीं है। यहाँ पर अधिकतम आयु नहीं होती है। और यहाँ पर देखिए परा स्नातक केवल लिख दिया गया है, स्नातक लिख दिया गया है, सत्रह हजार चार सौ, सत्रह हजार चार सौ छियासी पद हैं टीचर्स के और मैनेजमेंट के, यानी बाबुओं, क्लर्कों, लिपिकों इत्यादि के अड़तीस सौ पद हैं। ग्रुप डी चपरासी के अट्ठाईस सौ बानवे पद हैं। अलग अलग कैटेगरी वाइज ये बताया गया है यहाँ पर। और यहाँ पर वेबसाइट भी नीचे दी हुई है U P S S S B dot O R G, यानी उत्तर प्रदेश स्कूली शिक्षा selection board dot O R G, अध्यक्ष हैं U P S S S B U P. तो इनकी तरफ से इस भर्ती का जो विज्ञापन है वो जारी किया गया है और आवेदन की जो डेट है यहाँ पर लिखा ग्यारह सितंबर, और आज से ही धमाका कर दिया है कि आज से ही इसकी जो आवेदन है वो शुरू हो चुकी है। हम लोग सीधे नोटिफिकेशन को ही देख लेते हैं और इस वेबसाइट को क्लिक करते हैं। इस वेबसाइट को बहुत सारे विद्यार्थी व्हाट्सएप पर मेरे पास मैसेज भेज रहे थे कि सर ये जो नोटिफिकेशन है वो फर्जी है कि सही है, चूंकि रिप्यूटेटेड और अच्छे समाचार पत्रों में ये जो नोटिस है वो जारी की गई है। ये देखिए ये नोटिफिकेशन है जो वायरल हो रहा है और वेबसाइट पर भी दिया है, इस वेबसाइट पर भी दिया है। आवेदन की जो डेट है वो 11 तारीख से लेकर के 10 अक्टूबर तक आवेदन करना है। सबसे पहले तो मैं आपका दो बजे से यहाँ पर लिखा कि लिंक एक्टिवेट हो जाएगी।
और पदों का विवरण भी यहाँ पर दिया है कि किस किस विषय के कितने कितने पद हैं। जैसे हिंदी के लिखा है कुल सोलह सौ सत्तर पद हैं, इंग्लिश के सत्रह सौ अट्ठाईस पद हैं, गणित के पंद्रह सौ छब्बीस पद हैं, जीव विज्ञान के सात सौ नवासी पद हैं, संस्कृत के पाँच सौ सत्तर पद हैं, भौतिक विज्ञान के तेरह सौ छप्पन पद हैं, गृह विज्ञान के नौ सौ अट्ठानवे पद हैं, रसायन विज्ञान के ग्यारह सौ सड़सठ पद हैं, भूगोल कितने पद हैं यहाँ पर हर विषय का जो है कैटेगरी वाइज दिया है यहाँ पर। और अकाउंटेंट के कितने बारह सौ चौवालीस है, कंप्यूटर ऑपरेटर के ग्यारह सौ निन्यानवे हैं, कैशियर के सात सौ सड़सठ है, मैनेजमेंट के जो है, मैनेजमेंट की मैनेजमेंट की भी भर्ती भाई पाँच सौ नब्बे पद हैं। तो इस तरीके से ये भर्ती निकाली है। तो ये तो पहले बता दूं कि इसमें आधा अधूरा जो ये नोटिफिकेशन जारी हुआ है, और हालांकि ये तीन तरीके के नोटिफिकेशन जारी हुए हैं। एक में तो ये बताया गया कितने कितने पद हैं और इनकी योग्यता क्या है, योग्यता भी आधी अधूरी है। स्कूल में ये ये भी नहीं बताया गया जिस तरीके से कॉम्बिनेशन इत्यादि बताया जाता है। और यहाँ पर बस इतना लिख दिया कि पढ़ाई स्कूल कॉलेज टीचर्स के लिए पढ़ाई स्नातक होना चाहिए। ये यहाँ तक कि ये भी नहीं लिखा है कि संबंधित विषय से होना चाहिए, प्राय स्नातक होना चाहिए और बीएड होना चाहिए। स्कूल कॉलेज मैनेजमेंट स्टाफ के लिए जो है पैंतालीस प्रतिशत ग्रेजुएशन में होना चाहिए, चपरासी के लिए बारहवीं पास। तो यहाँ पर जो है वो आधा अधूरी योग्यता बताई गई है, चयन प्रक्रिया भी आधी अधूरी बताई गई है। तो इसमें केवल इतना लिखा गया कि लिखित परीक्षा होगी और साक्षात्कार होगा। तो ये जो है मैंने जब से ये सुबह से वायरल हो रहा था और मैंने वेबसाइट को देखा तो वेबसाइट भी संदिग्ध लगी यहाँ पर, क्योंकि इस तरीके की जो वेबसाइट तो किसी ने उत्तर प्रदेश में पहले देखी नहीं थी। और यहाँ पर जो है, और जब से ये वायरल वेबसाइट हुई है और ये नोटिफिकेशन ये वायरल हुआ है भर्ती के बारे में सामान्य निर्देश, चयन प्रक्रिया और syllabus, exam pattern, public notice भी जारी की गई है। और तब से बहुत सारे जो जितने भी उत्तर प्रदेश के चयन बोर्ड हैं सब जगह मैंने फ़ोन मिलाया और बहुत सारे लोगों से मेरी बात हुई। जितने भी चयन बोर्ड हैं, भर्ती संस्थान है, सबने अज्ञानता बताई, उनको इस संस्था के बारे में कोई जानकारी नहीं है, ना ही इस तरीके की वेबसाइट के बारे में कोई जानकारी है। और यहाँ तक कि अभी मेरी प्रतियोगी छात्र मोर्चा के दो जो अध्यक्ष विकी खान, उनसे भी बातचीत हुई है तो उन्होंने बात किया है चयन बोर्ड के जो अध्यक्ष हैं वीरेश कुमार जी, तो उनको भी इस तरीके की भर्ती के बारे में कोई भी जानकारी नहीं है। तो कुल मिलाकर के अगर उत्तर प्रदेश में अध्यापकों की भर्ती होती और एलनगंज में ही चयन बोर्ड है, एलनगंज में ही स्कूली शिक्षा का जो पता है वो भी यहाँ पर देख सकते हैं आप लोग, एलनगंज ही बताया गया। एक ही मोहल्ले में इस तरीके की अगर कोई दूसरी संस्था होती और इतनी बड़ी संस्था होती तो जो है चयन बोर्ड को इसके बारे में जानकारी ज़रूर होती, क्योंकि शिक्षा विभाग विभाग भी एक ही है, निदेशालय भी एक ही है, तो जानकारी तो होना चाहिए। तो उन्होंने बताया कि हमको इस तरीके के बोर्ड की, इस तरीके की भर्ती के बारे में कोई भी जानकारी नहीं है। तो कुल मिलाकर के वहाँ से भी जानकारी दे दी गई है कि ये जो वेबसाइट है और जो ये नोटिस है और जो नोटिफिकेशन है, ये सो है पूरी तरीके से संदिग्ध है और आप लोगों को अभी इसके लिए बिल्कुल भी आवेदन नहीं करना है, किसी भी विद्यार्थी को बिल्कुल आवेदन नहीं करना है। यहाँ पर देखेंगे तो कभी लिखा है आयोग, कभी लिखा है board, Uttar Pradesh staff selection board, और बोर्ड यहाँ पर लिखा है तो यहाँ पर कमीशन लिखना चाहिए, यहाँ पर आयोग क्यों लिखा? आयोग का मतलब होता है कमीशन इंग्लिश में, तो यहाँ पर सिलेक्शन बोर्ड लिखा है, यहाँ पर आयोग लिखा है। योग्यता को लेकर के भी नहीं लिखा है कि किस सब्जेक्ट का कैसे कॉम्बिनेशन होगा। जिस तरीके से टीजीटी पीजीटी का विज्ञापन आता है तो हम लोग देखते हैं कि हिंदी के लिए क्या चाहिए, हिंदी के साथ में ग्रेजुएशन में संस्कृत होना चाहिए, इंटरमीडिएट में या ग्रेजुएशन में, तो इस तरीके की बहुत सारी चीज़ें होती हैं, तो वो कहीं कुछ भी नहीं दिया है। तो कुल मिलाकर के ये संदिग्ध है और आप लोगों को किसी भी छात्र को इसके बारे में आवेदन नहीं करना है। और विकी खान जो प्रतियोगी छात्र मोर्चा के जो अध्यक्ष हैं, उन्होंने भी पुष्टि कर लिया है बातचीत करके चयन बोर्ड के अधिकारियों से, और चयन बोर्ड के अध्यक्ष ने खुद ही ये बात बताई है। और साथ ही प्रतियोगी छात्र मोर्चा ने अपील की है कि अगर आपको भर्ती वास्तव में चाहिए तो आप लोग 13 सितंबर को यानी कि 11 बजे चयन बोर्ड में सभी लोगों को पहुंचना है। 12 सूत्रीय मांगे हैं और इसके बारे में आज के समाचार पत्रों के माध्यम से भी जानकारी दी गई थी। लिखा है, माननीय मुख्यमंत्री जी ने अपनी सभी सभाओं में सत्ताईस हजार के लिए कहा था और उसकी आवश्यकता है। नया विज्ञापन आने से पूर्व इस आशय का एक पत्र चयन बोर्ड द्वारा भेजा जाना चाहिए कि समान वेतनमान पर चयनित अभ्यर्थी आने वाले नए विज्ञापन में आवेदन न कर सके। 2021 के जो परिणाम है वो शीघ्र से शीघ्र जारी किया जाए। विज्ञापन वर्ष 2021 के अंतिम परिणाम जारी करने के लिए एनओसी लिए जाने की बाध्यता तय किया जाना चाहिए। और यहाँ पर लिखा विज्ञापन वर्ष 2021 के अंतिम परिणाम जारी करते समय रिक्तियों से अधिक प्रतीक्षा सूची 25% जारी किया जाना चाहिए। और यहाँ पर नीचे लिखा है विज्ञापन वर्ष 2021 में समर्थ समस्त तदर्थ शिक्षकों के रिक्त पदों का अंतिम परिणाम जारी होने के साथ ही पंद्रह हजार एक सौ अंठानवे पदों के अतिरिक्त तदर्थ पदों को जोड़ करके प्रकाशित किया जाए ताकि भर्ती प्रक्रिया पारदर्शी बनी रहे। उसके बारे में भी बताया जाए कि कितने तदर्थ शिक्षक फेल हुए, कितने पास हुए। विज्ञापन वर्ष 2016 के टीजीटी कला एवं टीजीटी सामाजिक विज्ञान के जो विद्यार्थी हैं उनको विद्यालय आवंटित किया जाए। विज्ञापन वर्ष 2016 के प्रवक्ता कला का अंतिम परिणाम घोषित किए जाने की आवश्यकता है। विज्ञापन वर्ष 2011 जीव विज्ञान एवं विज्ञापन वर्ष 2016 जीव विज्ञान के लिखित परीक्षा परिणाम को तत्काल घोषित किया जाना चाहिए क्योंकि इसमें विलंब हो चुका है। और भी बहुत सारी जो मांगे हैं जो विद्यार्थियों की समय समय पर, उन सभी मांगों को 13 तारीख को रखा जाएगा। तो इसमें आवेदन बिल्कुल नहीं करना, साढ़े पाँच सौ रुपये का फार्म है और अगर भर्ती लेनी है तो आप लोगों को तेरह तारीख को चयन बोर्ड पहुंचना है। अब बात करेंगे लोक सेवा आयोग की। उत्तर प्रदेश लोक सेवा आयोग ने सीबीआई जांच की वजह से काफ़ी गड़बड़ी की थी, तो हड़बड़ी में एक भर्ती को जो है निरस्त कर दिया है और अब उसका जो संशोधित विज्ञापन है उसको जारी करने के लिए इस नोटिस को जारी किया है। आ, लिखा है कि अपर निजी सचिव सचिवालय परीक्षा 2013 हेतु विज्ञापन संख्या चौबीस अगस्त को निरस्त किया गया था और नवीन नवीन विस्तृत विज्ञापन जो है वो तेरह सितंबर को जारी कर दिया जाएगा, जो कि आयोग की वेबसाइट U P P S C dot U P dot N I C dot in पर 12 अक्टूबर 2021 तक उपलब्ध रहेगा। इस विज्ञापन के अंतर्गत आयोग द्वारा केवल उन अभ्यर्थियों के अभ्यर्थन पर चयन विचार किया जाएगा जिन्होंने 13 दिसंबर 2013 को आवेदन किया था। इस विज्ञापन के सापेक्ष नए आवेदन नहीं लिए जाएंगे। तो जिन विद्यार्थियों ने पहले आवेदन किया था उन्हीं विद्यार्थियों के लिए ये विज्ञापन होगा। और वहीं पर नीचे लिखा हुआ है कि विज्ञापन संख्या के जो छात्र हैं वो अपना जो आवेदन पत्र है उसको डाउनलोड कर लें। डाउनलोड करने के बाद में स्वप्रमाणित करा करके लोक सेवा आयोग में जाकर के जमा कर दें। लिखित परीक्षा इन विद्यार्थियों की 16 नवंबर 2021 को होनी है, तो 16 तारीख को इन विद्यार्थियों की परीक्षा भी हो जाएगी।
उत्तर प्रदेश में प्राथमिक शिक्षक भर्ती की तैयारी करने वाले साथियों, आपको बता दें कि प्राथमिक शिक्षक भर्ती के लिए 12 सितंबर सुबह 11 बजे दिन रविवार को एक ट्विटर पर कैंपेन रखी गई है, जिसका हैशटैग है UP GOVT underscore release underscore UPPRT capital letter में। इस हैशटैग को ट्रेंड करा के उत्तर प्रदेश सरकार को अपनी ताकत दिखाइए कि उत्तर प्रदेश का युवा प्राथमिक शिक्षक भर्ती की।
तो ठीक है दोस्तों, ये हो गई आज की वीडियो। वीडियो अगर आपको अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक कर दें। जिन छात्रों ने चैनल को सब्सक्राइब ना किया सब्सक्राइब कर लें। पूरा वीडियो सुनने के लिए बहुत पूरा वीडियो सुनने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद।